मैं इस समय बिहार के समस्तीपुर जिले के सरायरंजन इलाके में हूँ। मैं बिहार को समझने की कोशिश कर रहा हूँ, जैसे देश को समझता हूँ, CASTIESM को समझने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं रास्ते से जा रहा था तो हमने कुछ लोकल चीज़ ट्राई करना चाहिए। देखिए, प्रोफेसर राजीव जी, झाजी पेरा भंडार, ये पेरा की शॉप है और ये नमकीन मिलता है। दस साल से ये दुकान है और कितना मुश्किल है इस देश में, आज भी चीज़ें बदल रही हैं। थोड़ा सा इधर आइए ना, उधर आग है। मैंने पेड़ा खाया, शानदार है। फिर ये नमकीन खाई, वो भी अच्छा है। और उससे भी अच्छा जो दुकानदार हैं उनका, उनकी बातें लगी, उनकी एक राजनीतिक समझ भी है, सामाजिक समझ भी है। क्या नाम है?
उमेश पासवान।
ये उमेश पासवान है, लेकिन दुकान पर झाजी पेरा लिखा हुआ है। अभी वो समय नहीं आया है कि कोई पासवान पेरा वाला या चमार ढाबा खोल दे। शुरुआत में दिक्कत हुई होगी, लोग जाने हो कि पासवान मिठाई बना रहा है।
हाँ हुआ था हुआ था सर, हुआ था, लेकिन जिनके पास था मैं बहुत करीबी था तो उनके साथ लगे रहे लगे रहे। उसके बाद दुकान खुलवाए उनसे, स्टाफ का काम किए, उसके बाद अभी अपना है।
कैसे रिएक्ट करते थे लोग शुरू शुरू में?
थोड़ा रहता था, लगाव कम रहता था।
चाय वाय पी लेते थे लोग? तो इस इलाके में तो पासवान, रामविलास पासवान का हमेशा से रसूख रहा है, वो यहाँ से सांसद बनते रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा तो तकलीफ नहीं हुई होगी या हुए?
धीरे नहीं नहीं,
हाँ? अब बच, अब बदला है, लोगों का व्यवहार बदला है।
बहुत सर, बहुत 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 बदला है, दस पंद्रह साल में बहुत बदला है।
हम्म क्या क्या बदला है?
क्या नहीं बदला सर, पहले बहुत नीचे आदमी था, अब बहुत ऊपर है।
हम्म कभी लगता था, कभी ऐसा लगता है कि आप सही में झाजी होते या शर्मा जी होते तो थोड़ा दुकान और बेहतर चलता,
जाति पाति ये नहीं सर, हमको कभी फील नहीं होता है। जब से हम यहाँ है तब से शुरू से अभी तक ऐसा ही चलते आ रहे हैं। और लोग पूछते हैं तो मैं सच्चा बताता हूँ, फिर भी लोग मेरे पास आते हैं जाते हैं।
लेकिन अभी इतनी हिम्मत नहीं है कि दुकान का झाजी वाला बैनर हटा दे, अभी थोड़ा वक्त लगेगा।
नहीं नहीं, हटा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, हटा सकते हैं, अपना नाम का बैनर लगा सकते हैं।
तो देखिए, ये एक सामाजिक बदलाव की तो हम बात कह रहे हैं, जो डॉक्टर अंबेडकर सोचते थे जिस तरह से, उस बदलाव को समझने की हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं। और पता नहीं ये कब होगा, लेकिन ये होना चाहिए। इस देश में जाति के नाम पर बिजनेस है, आ, कोई व्यापारी था, लेकिन अब जो जातिवाद है वो धीरे धीरे जो जो ताकतवर सेंटर्स है, media, bureaucracy, judiciary, business, business में है। और सोचिए इस देश में हजारों लाखों के करोड़ वाले ऐसे लोग हैं जो शेड्यूल कास्ट हैं, पिछड़ी जाति के लोग हैं। अभी भी आपको यादव ढाबा या पासवान ढाबा या चमार ढाबा ये सब नहीं मिलेगा। चंद्रभान प्रसाद हैं दिल्ली में, उन्होंने एक दलित स्टोर करके श्रृंखला शुरू की थी, दलित अचार, दलित शर्ट्स, दलित जीन्स, वो बहुत सफल नहीं होता है। तो जाति का जो एक लोगों में स्टिग्मा है, जो एक मानसिक बीमारी है, वो जाती नहीं है। लेकिन इन्होंने जो दुकान शुरू के एक एक जब शुरू में दुकान शुरू किए थे तो बड़ा डर लगता था कि चलेगा नहीं चलेगा।
स्टाफ के रूप में थे, अपने आप भी शर्माते थे और अगला को भी फील होता था तो थोड़ा कम लगाव रहता था।
जबकि मजदूर की बात करें, चाय बनाने वाला हो या मिठाई बनाने वाला हो, वो ज़्यादातर शेड्यूल कास्ट के लोग भी हैं, बस दुकान नहीं होती है उनकी।
नहीं सर, बहुत सर, बहुत बहुत काम करने वाला तो सर पुल बना देता है ना, modi जी का रहता है।
काम करने वाले तो हम ही लोग हैं। अच्छा, यहाँ इस चौक पर कितने दुकानें होंगी इस तरह की मिठाई की?
तीस बत्तीस।
उसमें शेड्यूल कास्ट के सिर्फ आप हैं, एससी समाज से आप, और कोई नहीं है।
जी सर। जी सर। नहीं।
कहाँ तक पढ़े लिखे हैं?
अंगूठा छाप है सर, कभी स्कूल कहाँ गए।
तो घर में और कौन कौन है?
घर में सब है, सब नहीं है, अब तीन भाई बचे हैं, माता पिता गुजर गए, बहन थी शादी कर दिए, सब आदमी अपना अपना शादीशुदा है।
तो एक बेहतर देश चाहते हैं, एक मजबूत देश चाहते हैं, तो एक ऐसा देश बनाइए जिसमें सबको हुनर के हिसाब से काम करने का अधिकार हो, जाति आरे ना आए, किसी के हाथ का खाने पीने में परहेज ना रहे। ये इस देश में प्रॉब्लम है। और देखिए ये ये वैसे ही इनकी दुकानें हैं जैसे बाकी लोगों की दुकानें हैं। हमने राजनीतिक बातें भी की है इनसे, जो समझ में आया है कि चिराग पासवान जो है वो खेल बिगाड़ रहे हैं nitish kumar का। तो जब भी आप कभी जंदाहा है, हाजीपुर से निकले और आपको मुसरी घरारी या इधर सीमांचल जाना हो, मिथिलांचल जाना हो, तो इस पेड़े की दुकान पर आइए, अच्छा स्वाद है, अच्छा है। और सोचिए आज भी स्थिति ये है कि बत्तीस पैंतीस दुकानों में एक शेड्यूल कास्ट का युवक जो है वो दुकान चला रहा है। बाकी आप देश की क्या हालत है आप समझ सकते हैं। मैं इसलिए कहता हूँ कि जब तक इस देश से जाति नहीं जाएगी तब तक इस देश का भला नहीं हो सकता है, इस देश में खुशहाली नहीं आ सकती। और हम एक समाज के तौर पे और एक इंसान के तौर पे अपने आप को अच्छा बेहतर साबित नहीं कर पाएंगे। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। मेरी कोशिश है कि समाज में जो अच्छा हो रहा है, जो बुरा हो रहा है, वो जो तमाम बदलाव है उसके बारे में आपको बताऊं। कैमरामैन तारा दत्त के साथ शंभू कुमार सिंह, national dastak, समस्तीपुर, Bihar.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं।